गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, जय हिंद, जय भारत। नए नए प्रश्नों से हम रूबरू होते हैं, तो आज भी एक नई प्रश्न के साथ चर्चा को शुरू करेंगे कि क्या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कोई राजनीतिक दल न होकर बुद्धिजीवियों का एक समूह था। अब कांग्रेस एक राजनीतिक दल के रूप में है जो समय समय पर राष्ट्र का संचालन भी किया है, आगे चुने जाने पर करेगी भी, जबकि इसके उदय के पीछे अनेक कारणों में से एक प्रमुख कारण इसका बुद्धिजीवियों के समूह के रूप में उदय होना है, जिसके पीछे लॉर्ड डॉल्फिन की छत्र छाया में पल रहे ए.ओ. ह्यूम का बहुत बड़ा हाथ है। जबकि ए.ओ. ह्यूम 1884 में संतुष्ट हो गए कि भारतीय राजनीतिज्ञों को जो बुद्धिजीवी की श्रेणी में आते हैं, वर्ष में एक बार उन्हें एकत्र कर उनकी व्यथा सुनी जाए तो यह राष्ट्रहित में होगा तथा अंग्रेजों एवं भारतीयों के मैत्री भाव सुदृढ़ होगा। इस विचार के साथ ह्यूम डर्फिन से मिला और कुछ विशेष विचारों के आदान प्रदान के पश्चात 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गठन की गई, जिसका मुख्य उद्देश्य ये था कि भारत के जितने भी बुद्धिजीवी वर्ग हैं वो कांग्रेस से जुड़ेंगे और भारत के पक्ष को अंग्रेजों के समक्ष प्रस्तुत करेंगे या भारत के किसी भी तरह की बातों को, चर्चाओं को नेशनल लेवल तक ले जाने का एक माध्यम बनाया गया। अर्थात हम कह सकते हैं कि कांग्रेस का उदय राजनीति के लिए नहीं हुआ था, कांग्रेस का उदय बुद्धिजीवियों का एक सम्मेलन था। हम कह सकते हैं कि कांग्रेस का जब गठन किया गया तो वह एक बुद्धिजीवियों का, पढ़े लिखे लोगों का, विद्वानों का समूह हुआ करता था, जो मैत्री और भाव को सुदृढ़ करने के लिए एक प्लेटफॉर्म का कार्य करता था। पुनः मिलते हैं इसी तरह की जानकारी के साथ। धन्यवाद।